प्रिय विद्यार्थियों, सुप्रभात। आज हम कैमरे में बंद अपाहिज कविता पढ़ेंगे, जिसके कवि रघुवीर सहाय जी हैं। इस कविता में दूरदर्शन कर्मियों की संवेदनहीनता और क्रूरता पर प्रकाश डाला गया है। मीडिया में कार्यक्रम को आकर्षक और बिकाऊ बनाने के लिए मानवीय दुख दर्द को खोलकर दिखाया जाता है। अपाहिजों को कैमरे के सामने लाकर उनसे बड़े ही क्रूर प्रश्न पूछे जाते हैं। आइए अब हम इस कविता को पढ़ते हैं। हम दूरदर्शन पर बोलेंगे, हम समर्थ शक्तिवान, हम एक दुर्लभ दुर्बल को लाएँगे एक बंद कमरे में। समर्थ का अर्थ होता है साधन संपन्न, शक्तिवान का अर्थ है ताकतवर, दुर्बल का अर्थ है कमजोर। दूरदर्शन के कार्यक्रम के संचालक स्वयं को समर्थ और शक्तिमान मानते हैं। दूरदर्शन कार्यक्रम का संचालक कहता है कि हम दूरदर्शन पर एक कमज़ोर व्यक्ति को एक बंद कमरे में लाएँगे और उससे पूछेंगे उससे पूछेंगे तो आप क्या अपाहिज हैं? तो आप क्यों अपाहिज हैं? आपका अपाहिजपन तो दुख देता होगा, देता है। कैमरा दिखाओ इसे बड़ा बड़ा। हाँ तो बताइए आपका दुख क्या है? जल्दी बताइए, वह दुख बताइए, बता नहीं पाएगा। अपाहिज का अर्थ होता है जिसके शरीर का कोई अंग बेकार हो। तो संचालक कहता है कि हम उस अपाहिज व्यक्ति से पूछेंगे कि क्या आप अपाहिज हैं? फिर हम उससे प्रश्न करेंगे कि आप अपाहिज क्यों हैं? फिर उससे अगला प्रश्न पूछा जाएगा कि आपको ये अपाहिजपन दुख तो देता होगा। फिर वह संचालक कैमरामैन को निर्देश देता है कि अपंगता को बड़ा करके दिखाओ। फिर संचालक अपाहिज व्यक्ति से बड़ा ही अटपटा सा प्रश्न पूछता है, जल्दी से बताइए आपका दुख क्या है? जबकि उसका दुख स्पष्ट दिखाई दे रहा है, वह अपाहिज व्यक्ति अपना दुख बता नहीं पाएगा।
बच्चों, इस काव्यांश में स्पष्ट व्यंग्य दिखाई दे रहा है कि संचालक महोदय को अपाहिज के व्यक्ति अपाहिज व्यक्ति के दुख दर्द से कुछ लेना देना नहीं है। वह तो केवल अपने कार्यक्रम को रोचक बनाना चाहता है। आगे देखिए, सोचिए, बताइए, आपको अपाहिज होकर कैसा लगता है? कैसा, यानी कैसा लगता है? हम खुद इशारे से बताएँगे कि क्या ऐसा। सोचिए, बताइए, थोड़ी कोशिश करिए, यह अवसर खो देंगे। आप जानते हैं कि कार्यक्रम रोचक बनाने के वास्ते हम पूछ पूछ कर उसको रुला देंगे। इंतज़ार करते हैं आप भी उसके रो पड़ने का। करते हैं, यह प्रश्न पूछा नहीं जाएगा। आगे संचालक कहता है कि उस अपाहिज व्यक्ति से कहता है कि वह सोचकर बताए कि उसे अपाहिज होकर कैसा लगता है। यदि वह व्यक्ति नहीं बता पाता तो संचालक उसे संकेत करके बताता है। इशारे का अर्थ क्या है? संकेत करना। करके बताता है कि क्या ऐसा लगता है। फिर से उसे सोचकर बताने की कोशिश करने को कहता है। क्या आप यह मौका खो देंगे कि आपको अपना दुख लाखों लोगों के सामने बताने का मौका मिला है? कार्यक्रम संचालक कहता है कि हमें कार्यक्रम को रोचक बनाना है, इसके लिए ज़रूरी है कि अपाहिज व्यक्ति अपने दर्द को खुलकर बताए। इसलिए हम उस अपाहिज व्यक्ति से इतने प्रश्न पूछेंगे कि पूछ पूछ कर उससे रुला देंगे। दर्शक भी उस पल का इंतज़ार करते हैं जब अपाहिज अपना दुख बताते बताते रो पड़े। फिर हम पर्दे पर दिखलाएँगे फूली हुई आँखों की एक बड़ी तस्वीर, बहुत बड़ी तस्वीर, और उसके होंठों पर एक कसमसाहट सी भी। आशा है आप उसे उसकी अपंगता की पीड़ा मानेंगे। एक और कोशिश। दर्शक धीरज रखिए, देखिए हमें दोनों एक संग रुलाने हैं।
कार्यक्रम संचालक अपाहिज से प्रश्न पूछने के बाद पर्दे पर अपाहिज की सूजी हुई आँख दिखाता है। वे सूजी हुई आँख को बहुत बड़ा करके दिखाता है। वे, वह अपाहिज के होंठों पर एक बेबसी और बेचैनी का दर्द भी दिखलाता है। वह दर्शकों से आशा करता है कि वे उस बेबसी और पीड़ा को, कसमसाहट का अर्थ होता है पीड़ा, को उसकी अपंगता की पीड़ा मानेंगे। यानी कि जो उसके होंठों पे बेबसी और बेचैनी नज़र आ रही है, उसको जो दर्शक हैं वो उसकी अपंगता की पीड़ा ही मानेंगे। कार्यक्रम संचालक यह कोशिश करते हैं कि वे अपाहिज के दर्द को इस तरह दिखलाएँगे कि ना केवल अपाहिज रो पड़े, बल्कि उसके दर्द को देखकर दर्शक भी रो पड़े। परंतु कार्यक्रम संचालक अपनी इस कोशिश में सफल नहीं हो पाता। आप और वह दोनों। कैमरा बस करो, नहीं हुआ, रहने दो। पर्दे पर वक्त की कीमत है, अब मुस्कुराएँगे हम। आप देख रहे थे सामाजिक उद्देश्य से युक्त कार्यक्रम, बस थोड़ी ही कसर रह गई। धन्यवाद।
कार्यक्रम संचालक यह कोशिश करते हैं कि अपाहिज के दर्द को इस तरह दिखलाएँ कि ना केवल अपाहिज रो पड़े, बल्कि उसके दर्द को देखकर दर्शक भी रो पड़े। परंतु कार्यक्रम संचालक अपनी इस कोशिश में सफल नहीं हो पाता। तब वह कैमरामैन को कैमरा बंद करने का आदेश देता है। यदि अपाहिज का दर्द पूरी तरह प्रकट नहीं हो सका तो ना सही, पर्दे पर समय की कीमत होती है। इतना नाटक करने के बाद कार्यक्रम संचालक मुस्कुराएँगे, वे दर्शकों को संबोधित करेंगे कि अभी आपने सामाजिक पीड़ा को दिखाने वाला कार्यक्रम देखा। इसका उद्देश्य था अपाहिजों के दर्द को समझना और मन ही मन सोचेगा कि बस थोड़ी ही कमी रह गई। कसर का अर्थ क्या होता है? कमी। अपाहिज और दर्शक एक साथ रो नहीं पाए। अंत में कार्यक्रम संचालक दर्शकों को धन्यवाद करता है। उम्मीद है आपको यह कविता समझ आ गई होगी। धन्यवाद।